Hare Krishna. सो पहला अध्याय आज कंक्लूड होगा, समाप्त होगा, मुनियों की जिज्ञासा। सो किसी को याद है मुनियों ने क्या क्या जिज्ञासा की है? कितनी जिज्ञासा की है? छह। सो आज जो है छठा प्रश्न है, भगवान अपने धाम को चले गए हैं, राइट? तो अब धर्म ने किसका आश्रय लिया है, ठीक है ना? सो इसका आंसर पता है किसी को? हम्म, सॉरी, Krishna स्वधामे उपगते धर्म ज्ञानादि भी सह कलौ नष्ट दिशामेषां पुराण नरका दुनोतितः। भगवान स्वधामे उपगते, भगवान Krishna अपने धाम को चले गए हैं, तो उनके साथ साथ धर्म और ज्ञान भी चले गए। Krishna स्वधामे उपगते धर्म ज्ञानादि भी सह। सो कलौ, अब ये कलयुग आ गया, भगवान की लीला खत्म हो गई तो अब कलयुग प्रारंभ हो गया है। सो इस कलयुग का दुष्प्रभाव नष्ट करने के लिए कलो नष्ट दशाम पुराण अर्क अधुनोदितः, उदितः मतलब उदय हुआ है। क्या उदय हुआ है? पुराण अर्क। अर्क का मतलब है सूर्य। सो कौन, कौन सा सूर्य उदय हुआ है? पुराण का। कौन से पुराण का? भागवत पुराण का। सो ऐसा अब Suta Goswami उत्तर देंगे। सो अभी यहाँ पर तात्पर्य में प्रभुपाद बहुत इंटरेस्टिंग चीज बताते हैं। धर्म मूल रूप से साक्षात भगवान द्वारा स्थापित आचार संहिता है। सो धर्म की परिभाषा क्या है, किसी को पता है?
साक्षात भगवत।
हाँ, धर्मम तो साक्षात भगवत प्रणीतम। धर्म मतलब भगवान द्वारा आया हुआ आदेश। सो भगवान द्वारा आया हुआ आदेश कहाँ पर मिलता है हमको? इतना सोचना पड़ता है। <laughs> वैदिक शास्त्रों में। करेक्ट। वैदिक शास्त्र जो है वो भगवान द्वारा दिए हुए आदेश हैं। सो भगवान द्वारा दिया हुआ आदेश कहलाता है धर्म, और धर्म दिया गया है वैदिक शास्त्रों में। लेकिन अभी उसमें एक कठिनाई है। कठिनाई क्या है? वैदिक शास्त्रों में अनेक प्रकार के धर्म दिए हैं। अगर सब कुछ बहुत सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड होता, एकदम सरल होता, एकदम सीधा होता, तो इतने सारे शास्त्र नहीं होते।
है कि नहीं? इतने सारे शास्त्र नहीं होते। तो फिर कठिनाई क्या है? वो कठिनाई ये है कि अलग-अलग प्रकार के लोगों के लिए अलग-अलग प्रस्ताव दिया है शास्त्रों में। जैसे अठारह पुराण है, तो अठारह पुराण तीन भागों में विभाजित हैं, छः छः के तीन खंड बनते हैं। ये तीन खंड किस आधार पर हैं? तीन गुणों के आधार पर। सात्विक पुराण होते हैं, राजसिक पुराण होते हैं, तामसिक पुराण होते हैं। क्यों ऐसा होता है? हर कोई एक ही धर्म की विधि का पालन करने में सक्षम नहीं है। उसके गुण, उसकी योग्यता, उसका स्वभाव, उसकी परिस्थिति इसको सपोर्ट नहीं करती है कि सब लोग उस धर्म का ही पालन करें। सो, जिसकी जैसी परिस्थिति है, जिसकी जैसी योग्यता है, वो उस आधार पर वैसे धर्म का पालन करेगा। तो धीरे धीरे वहां से ऊपर उठेगा, तो वहां से ऊपर उठ के और योग्य बनेगा, तो और उच्च धर्म का पालन करेगा, उच्च धर्म का पालन करेगा। जैसे वैदिक शास्त्रों में वर्णाश्रम सिस्टम होता है, ठीक है, वर्णाश्रम पद्धति में ब्राह्मण सत्वगुण में माने जाते हैं, क्षत्रिय रजोगुण में माने जाते हैं, वैश्य रजो और तमो के मिश्रण में माने जाते हैं, और शूद्र तमोगुण में माने जाते हैं। सो ब्राह्मण की जो योग्यताएं हैं, उसका जो गुण है, स्वभाव है, ज्ञान है, दर्शन है, ये बाकी तीनों से अलग है, बाकी तीनों वर्णों से अलग है। सो ब्राह्मण की योग्यता ज़्यादा है, ब्राह्मण की समझ ज़्यादा है, ब्राह्मण के अंदर वो तपस्या, ज्ञान अर्जन, सरलता का जीवन, शुद्धता का जीवन, ये सब, ये जीवन यापन करने की ज़्यादा योग्यता है, उसके लिए नियम अलग हैं। लेकिन एक शूद्र जो है वो तमोगुण में होता है, उसके लिए ज्ञान अर्जन करने का आ, क्या कहते हैं, उतनी काबिलियत नहीं है। सो धीरे धीरे वो अपने स्तर पे अपने दिए हुए नियमों का पालन करेगा, तो वहां से उठ के रजोतमो के अंदर आएगा। फिर वो रजोतमो यानी वैश्य के धर्म का पालन करेगा निष्ठा से, जैसा शास्त्रों में दिया है, आत्मशुद्धि के मार्ग पर चलेगा, तो वहां से फिर थोड़ा सा ऊपर उठ के क्षत्रिय धर्म पे आएगा। फिर क्षत्रिय धर्म का पालन करेगा अच्छे से रजोगुण में रहकर, तो धीरे धीरे रजोगुण में रहकर वो उन नियमों का पालन करेगा, उसका रजोगुण मिटता जाएगा, वो धीरे धीरे सत्वगुण में आएगा, और फिर वो ब्राह्मण के स्तर पर आध्यात्मिक जीवन का पालन करेगा तो वो शुद्ध सत्व में आएगा। वहां पर भी जब वो भक्ति का पालन करेगा तो वो गोलोक जाने के योग्य बनेगा, नहीं तो ब्रह्म ज्योति में चला जाएगा। तो इसके लिए बहुत सारे जन्म लगते हैं, इसके लिए बहुत सारे जन्म लगते हैं।
अब इसमें से कुछ विधि विधान आसान है, कुछ कठिन है, लेकिन जो जैसा भी है सबको अपने अपने वर्ण आश्रम के अनुसार उसका पालन करना है, तभी उनकी उन्नति होगी। सो अभी ये सब तो शास्त्रों में दिया हुआ था, पहले से अच्छे से दिया हुआ था, हाँ, लेकिन जब ये सब दिया हुआ था तो नारद मुनि ने व्यासदेव को क्यों भागवतम लिखने के लिए कहा? व्यासदेव की अंतिम कृति है श्रीमद् भागवतम। उसके पहले उन्होंने सारे वैदिक शास्त्रों को, वेद हैं, पुराण है, उपनिषद है, सबका संकलन करके लिखित रूप में प्रस्तुत कर दिया था। सो फिर इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी? क्योंकि भगवान की प्राप्ति ही जीवन का एकमात्र और चरम लक्ष्य है, ये स्थापित नहीं किया था। इसके लिए फिर से उन्होंने पूरे भागवतम में भगवान को केंद्र बिंदु बनाकर फिर इस ज्ञान का ये कहते हैं वर्णन किया है। सो पॉइंट क्या है, ये भागवतम के संकलन की आवश्यकता इसलिए पड़ी क्योंकि कलयुग में न तो ब्राह्मण ब्राह्मण के गुणों का पालन करता है, न क्षत्रिय उसके गुणों का पालन करता है, न वैश्य न शूद्र। सो कलौ शूद्र संभवः, कलयुग में सबके गुण जो हैं वो तमोगुण रजोगुण से ग्रसित हैं। You know एकदम जो निचले गुण होते हैं, रजोगुण तमोगुण, इनसे ग्रसित हैं। तो ऐसे लोगों को ये सब वैदिक शास्त्रों का नियम समझना, पालन करना, ये सब बहुत कठिन है। तो इसलिए फिर व्यासदेव ने एक सीधा रास्ता दिया। आप किसी भी स्तर पे हैं, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र किसी भी स्तर पे हैं, भागवतम का आश्रय लेकर सीधा भगवत धाम जा सकते हैं। इसलिए भागवतम के प्रारंभ में जब दूसरा श्लोक है भागवतम का, उसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग श्लोक है, इंटरेस्टिंग शब्द आया है, कैतव धर्म। सुना है कभी आपने ऐसा? यस। धर्म प्रोज्जित अत्र कैतव अत्र परमो निर्मत्सराणाम सताम। धर्म प्रोज्जित कैतव अत्र। सो कैतव धर्म क्या होता है? प्रोज्जित का मतलब है पूर्ण रूप से अस्वीकृत। प्रभुपाद उदाहरण देते हैं, जैसे हम कमरे की सफाई करते हैं, फिर जो कचरा आता है उसको लेके हम बाहर फेंक देते हैं, उस पर ज्यादा विचार विमर्श नहीं करते कि इसका क्या करना है या ऐसा दुख हो रहा है, कुछ नहीं है, करेक्ट, कोई आसक्ति नहीं है, उसका कोई उसका कोई अहमियत नहीं है। तो सारा कचरा निकाला, उसको घर से बाहर फेंक दिया, एक संतुष्टि मिलती है। सो ऐसा ये प्रोज्जित शब्द का मतलब है इस तरह से उसको निकाल के बाहर फेंकना। तो अब धर्म प्रोज्जित कैतवत्र, सो ये कैतव धर्म जो है इसको निकाल कर फेंक देना है। ये कैतव धर्म क्या है?
ये कैतव धर्म का मतलब है, ये भी धर्म है, ये भी शास्त्रों में दिया है, लेकिन इसको कैतव कहा है। कैतव का मतलब होता है छल कपट करने वाला, चीटिंग करने वाला, करेक्ट। सो इसमें चीटिंग क्या है? शास्त्रों में चीटिंग हुई है, इसका मतलब यही हुआ ना, क्योंकि ये धर्म तो शास्त्रों में दिया है। इसलिए तो नारद मुनि व्यासदेव पर थोड़े से क्या कहते हैं ऐसे नाराज से हो गए थे कि आपने क्या लिख के दिया है, वायसम तीर्थम उशंति मानसा, आपने जो ये सब शास्त्र लिख के दिए हैं इसमें थोड़ा सा आ, क्या कहते हैं दूषण है, है ना, इसमें कुछ खोट है, खामी है। सो खोट खामी क्या है, क्यों उसको कैतव कहा गया है? क्योंकि, क्योंकि धर्म का उद्देश्य है जीव को भगवान से जोड़ना। जो कोई भी धर्म का विधि विधान, कानून, नियम, जो कुछ भी अनुष्ठान जीव को भगवान से सीधे नहीं जोड़ता है, वो कैतव कहा जाता है। धर्म के नाम पे वो भगवान से अलग कर रहा है। जैसे एक उदाहरण देता हूं आपको, बहुत सारे ऋषि मुनि हैं जो जंगल में जाके तपस्या करते हैं, बहुत सारे राजा हैं जो अश्वमेध यज्ञ करते हैं, राइट? उनको स्वर्ग जाना है, तो इंद्र फिर कुछ कुछ करता है ना बीच में गड़बड़, हाँ। सो वो लोग वैदिक शास्त्रों के अनुसार अश्वमेध यज्ञ कर रहे हैं। शास्त्र में ही अश्वमेध यज्ञ का नियम दिया है, पूरा विधि विधान, सामग्री, मंत्रोच्चारण, सारी व्यवस्था सब कुछ दिया है। सो अब कोई बोलेगा मैं तो शास्त्रों के हिसाब से धर्म का कार्य कर रहा हूं, करेक्ट, लेकिन वो वास्तव में धर्म का कार्य नहीं है। क्यों? क्योंकि धर्मम तो साक्षात भगवत प्रणीतम, भगवान का आदेश है मेरे पास आओ, इंद्र के पास मत जाओ। सो भगवान का आदेश समझना बहुत जरूरी है, अनिवार्य है। भगवान का स्ट्रेट आदेश है अर्जुन को, एक बार नहीं अनेकों बार, माम उपेत्य तो कौन थे यार। सो वास्तव धर्म वो है जो हमें भगवान के पास लेकर जाए, जो हमें भगवान से जोड़े, उनकी सेवा में लगाए। इसके अलावा जो कुछ भी है वो भागवतम में कैतव धर्म कहा गया है। सो है तो शास्त्र में, कोई वाद विवाद कर सकता है, ये देखिए ये तो वेदों में लिखा है, उपनिषदों में लिखा है, पुराणों में लिखा है, हम इसके अनुसार कार्य कर रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन ये अच्छी बात है, सर्वश्रेष्ठ बात नहीं है। इससे ऊपर भी एक सिद्धांत है धर्म का, वो सिद्धांत क्या है? भगवान की शरण में जाना, इस संसार के भव बंधन से मुक्त होना। ये चीज भगवान Krishna भगवत गीता में सिखाते हैं। ये चीज अनिवार्य है समझना। सो सत्रहवें अध्याय में 17 चैप्टर जो है, इसमें भगवान Krishna बताते हैं, इसका, इसका शीर्षक है श्रद्धा के विभाग, डिविजन्स ऑफ फेथ, भगवत गीता का 17 अध्याय, ठीक है।
अर्जुन का प्रश्न है भगवान से। पहले सोलहवें अध्याय में भगवान Krishna क्या बताते हैं अर्जुन को कि जो शास्त्रों का पालन नहीं करता, शास्त्रों के विधि विधानों का पालन नहीं करता, यह शास्त्र विधिम उत्सृज्य, उत्सृज्य मतलब त्याग देता है, उसका अनुसरण नहीं करता है, रिजेक्ट करता है, वर्तते कामकारतः, और अपनी मर्जी से कार्य करता है। तो शास्त्रों का पालन नहीं कर रहा ऐसा व्यक्ति, अपने काम कारता मतलब अपनी इच्छा के अनुसार, जैसे उसके दिल में भावना है, जैसे उसकी इच्छा है, पसंद है, उसके अनुसार कार्य करता है। न स सिद्धिम अवाप्नोति न सुखम न पराम गतिम, उसे न तो सिद्धि मिलती है, न सुख मिलता है, न परम गति मिलती है। तो ऐसा भगवान ने निष्कर्ष दिया। इसलिए फिर भगवान Krishna बोलते हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है वो शास्त्रों से सीखो। तो इस तरह सोलह अध्याय खत्म होता है। तो अर्जुन तुरंत पूछते हैं, ऐसे भी लोग हैं इस दुनिया में जो शास्त्रों का पालन नहीं करते, शास्त्रों का ज्ञान नहीं उनको, लेकिन उनकी भावना अच्छी है। आते हैं ना ऐसे लोग हमारे जीवन में, आमना सामना होता है, जो उनको शास्त्रों का ज्ञान नहीं है, ना शास्त्रों का पालन कर पा रहे हैं, लेकिन दिल में अच्छी भावना है। सो इनकी क्या गति होती है? करेक्ट? क्योंकि ये, ये प्रश्न बहुत लोगों को आ, क्या कहते हैं, हमेशा खलता है। क्यों? हमने तो अच्छी फीलिंग से किया ना, हमने तो अच्छी भावना से किया, हमारे दिल की फीलिंग तो अच्छी थी, राइट? ठीक है, अब वो काम गलत हो गया। तो ऐसे हमने कभी-कभी सुना होगा, कानून जज्बात नहीं देखता, ऐसा सुना है? <laughs> यस, बहुत फेमस, बहुत फेमस, ये, हाँ, यस, डायलॉग है ये, बहुत फेमस टैगलाइन है, अदालत के सीन में ऐसा होता है बहुत बार। तो, तो अब भगवान बताते हैं, इसका बहुत अच्छा आंसर देते हैं। अगर, अगर ये दिल में बैठ गया, ये समझ में आ गया, तो फिर शास्त्रों का जो, आ, उद्देश्य है वो समझ में आ जाता है। अर्जुन का प्रश्न है श्रद्धा को लेकर, करेक्ट? श्रद्धा, डिविजन्स ऑफ फेथ। तो भगवान बताते हैं कि श्रद्धा चार प्रकार की होती है। श्रद्धा का मतलब क्या है? शास्त्र में अभी जिसको शास्त्र ज्ञान नहीं है लेकिन श्रद्धा अच्छी, भावना अच्छी है। सो अभी श्रद्धा का मतलब क्या है? श्रद्धा का मतलब है शास्त्र के निष्कर्ष पर पूर्ण विश्वास होना, भगवान के आदेश पर पूर्ण विश्वास होना, इसको बोलते हैं श्रद्धा। इन गॉड वी ट्रस्ट। आपने सुना ऐसा अमेरिका के डॉलर, डॉलर पे लिखा होता है ना ऐसा, in God we trust. Yes. So Prabhupada बोलते हैं, if you trust in God then why don't you follow God. अगर आप बोलते हैं ना भगवान में हमको पूरा विश्वास है, तो फिर भगवान के आदेश का पालन कीजिए। सो भगवान का आदेश क्या है? यज्ञानाम जप यज्ञोस्मि सततम कीर्तयन्तो माम।
है ना? सो आप क्यों नहीं करते हो? सो श्रद्धा का मतलब है मुझे मुझे भगवान में पूरा भरोसा है, पूरा भरोसा है तो फिर जो भगवान बोल रहे हैं वो करो। अब भगवान क्या बोल रहे हैं, अब हमारे विषय पर आइए। सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज, इसको बोलते हैं भगवान में पूर्ण श्रद्धा होना। यस, मुझे Krishna पूरा भरोसा है, अब जैसा भगवान Krishna बोल रहे हैं वैसा करूंगा, सब कुछ, सारे धर्म कर्म, कैतव धर्म, जो भी धर्म है, छल धर्म, उपधर्म, परधर्म, विधर्म, अलग प्रकार के अधर्म होते हैं, सारे त्याग कर केवल Krishna के शरण में आना है। अब सीखना है Krishna को क्या पसंद है वो करना है। इसको बोलते हैं वास्तविक श्रद्धा, शुद्ध फेथ, जिसको ना प्योर फेथ, शुद्ध श्रद्धा जिसको बोलते हैं। सो प्रभुपाद हमको ये सिखा रहे हैं असली श्रद्धा क्या है, जैसा भगवान ने बोला है सीधा उनके शब्दों को अपने दिल में उतार कर उनका अनुसरण करना, इसको बोलते हैं शुद्ध श्रद्धा। अब आगे भगवान, अभी क्या चार प्रकार की श्रद्धाएं हैं, सब आगे भगवान बताते हैं और तीन प्रकार की क्या है। ये है दूषित। पहली श्रद्धा क्या है? शुद्ध। शुद्ध मतलब बस भगवान ने बोल दिया, पूरी निष्ठा से लग जाओ। सो इसको Krishna के अलावा और कुछ नहीं सूझता। ये आगे चल के शुद्ध भक्त बनते हैं। दूसरी श्रद्धा कैसी होती है? अब यह है शुद्ध चेतना वाला जीव। अब इसमें तीन गुण का दूषण आता है। अब उसकी चेतना में शुद्ध सत्वगुण आ गया। जब उसकी चेतना में सत्वगुण आएगा तो वो क्या करेगा? शास्त्र को लेगा। जो शुद्ध चेतना वाले हैं वो भी शास्त्र को लेते हैं, शास्त्र से भगवान का आदेश सीखकर उसका पालन करते हैं। जो सत्वगुण से दूषित है वो चेतना वाले क्या करेंगे? वो भी शास्त्र लेंगे, उसमें से वो सत्वगुण के कार्य करेंगे। सो सत्तरवें अध्याय में भगवान बताते हैं सत्वगुण वाले देवताओं की उपासना करते हैं, वो थोड़ा पवित्र काम ही करेंगे, बुरे काम नहीं करेंगे, लेकिन पूर्ण श्रद्धा पूर्ण विश्वास भगवान पे नहीं है, थोड़ा विश्वास देवताओं पर भी है, यहां से भी कुछ कुछ मिल जाएगा। तो इंद्रिय तृप्ति के लिए, सत्वगुण में भी इंद्रिय तृप्ति होती है, सो इंद्रिय तृप्ति के लिए वो देवताओं की शरण में जाते हैं। फिर किसी की श्रद्धा जो है वो रजोगुण से दूषित है, उसके अंदर रजोगुण बस गया है, सो वो शास्त्र लेगा लेकिन उसमें से इंद्रिय तृप्ति के कार्य निकालेगा। इसका उदाहरण क्या है? ये सब जितने भी आ, लोग धन संपत्ति के लिए, शत्रु पर विजय पाने के लिए, करेक्ट है, स्वर्ग प्राप्ति के लिए यज्ञ करते हैं, व्रत करते हैं, तपस्या करते हैं, राइट, ये सब इंद्रिय तृप्ति के लिए, किसी को संतान नहीं, संतान प्राप्ति के लिए, तो ये सब रजोगुण है।
मतलब मेरी, मेरी इच्छा है, मेरे अंदर कुछ आ, क्या कहते हैं इंद्रिय तृप्ति की इच्छा है, इसको पूरा करेंगे। सो, ऐसे लोग भी शास्त्रों का अनुसरण करते हैं कुछ सीमा तक, और उसके बाद फिर वो किन की उपासना करते हैं? असुरों की या you know थोड़े उच्च श्रेणी के मनुष्यों की उपासना करते हैं। फिर जिसके, जिसके दिल में तमोगुण बस गया है, करेक्ट, जिसके दिल में तमोगुण बस गया है, तो ऐसे लोग शास्त्र, ये आसुरी लोग माने जाते हैं, भूत पिशाच इन सब की उपासना करते हैं ये लोग, और ये लोग शास्त्र का विरोध करते हैं, ये अपने नियम अपने कानून बनाते हैं, राइट। जैसे हिरण्यकश्यप था, उसने, उसने कानून बना दिया कि कोई विष्णु की उपासना नहीं करेगा, सब लोग मेरी उपासना करेंगे। उसने मंत्र बना दिया था, ओम हिरण्याय नमः, सबको सबको ये मंत्र का जप करना है। तो प्रहलाद महाराज ने नहीं किया, करेक्ट, प्रहलाद महाराज ने नहीं किया तो एकदम क्रुद्ध हो गया, इतना, इतना आ, रोष हो गया उसके मन में कि अपने ही पुत्र को वो मरवाने के लिए अनेकानेक प्रयत्न करने लगा। जानते हैं ना, हाथी के नीचे, ऊपर से you know चट्टान से गिरा देना, पर्वत से गिरा देना, फिर सांप, जहरीले सांपों के कुएं में, फिर विषपान कराना, ऐसे अनेक अनेक प्रयास किए उसने। स्वयं खुद ही अपने हाथ से मारने का भी you know यत्न किया उसने। सो ये लोग भी, अब आप देखिए भगवत गीता में सत्रहवें अध्याय में भगवान Krishna बताते हैं कि जो आसुरी स्वभाव के लोग होते हैं वो भी यज्ञ करते हैं, करेक्ट, वो भी दान देते हैं, लेकिन नाम मात्र के लिए बिना विधि विधानों का पालन किए। सो दिखने से हमको आसुरी प्रकार के लोग हैं, कोई आसुरी, आसुरी प्रवृत्ति का व्यक्ति है, करेक्ट, वो हमको ऐसे मंदिर की सीढ़ियों पे गरीबों को दान देते हुए दिखेगा, हम बोले वो कितना धार्मिक व्यक्ति है, हम सोचेंगे ना कितना धार्मिक व्यक्ति है, ऐसे एक बड़ा सा टीका होगा, मोटी माला होगी गले में, सबको कंबल बांट रहे हैं, भोजन बांट रहे हैं, हवन करते हैं, हवन का आयोजन करते हैं, इस तरह से। लेकिन, लेकिन वो भगवान की इच्छा के विरोधी हैं, वो भगवान के विरोधी हैं, वो अन्य जीव जो वास्तविक धर्म का पालन करते हैं उनके भी विरोधी हैं। सो, ये धर्म का जो विषय है बहुत गहराई से समझना अनिवार्य है, अन्यथा सब कुछ शास्त्रों से कोई प्रस्तुत कर सकता है। देखिए ये सब, ये ऐसे ऐसे लोग आते हैं मंदिर में जो बोलते हैं हम वेद उच्चारण करते हैं, करेक्ट। आपको अगर कोई ऐसा, ऐसी आवश्यकता है वेद उच्चारण करने की तो आप हमको यहाँ पर अपॉइंट कर लीजिए, हमने सारे वेद पढ़े हैं, हम वेद, वेद मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं, कुछ वैदिक अनुष्ठान कर सकते हैं। सो ये सही है, वैदिक अनुष्ठान का, वैदिक अनुष्ठान करना, वैदिक मंत्रों का उच्चारण करना, इन सब संस्कारों का पालन करना, लेकिन, लेकिन इस पूरे, इस पूरे प्रयास में जो असली वस्तु है, इस मनुष्य जीवन के जो छोटी सी क्या कहते हैं आ, सीमा है, छोटे से जो आयु है हमारी, इसमें जो बेस्ट हम प्राप्त कर सकते हैं, सर्वश्रेष्ठ जो हम प्राप्त कर सकते हैं, उससे वो चूक गए हैं।
ये बहुत बड़ा नुकसान है, ये बहुत बड़ा नुकसान है, क्योंकि अब इसके आगे दूसरा जन्म कब मिलेगा, कैसा मिलेगा, कहाँ मिलेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। सो ये जो छोटी सी हमको आयु मिली है साठ सत्तर साल की, उसमें से बहुत सारी आयु तो हमारी निकल गई, करेक्ट? मतलब हमारे किसी के बीस साल, किसी के तीस साल, किसी के चालीस साल तो ऐसे ही बीत गए। अब जाके हम Krishna भक्ति में आए हैं, Krishna भावनामृत में आए हैं। तो अब जो बचा है इसमें सर्वश्रेष्ठ पकड़ लेना है। इसलिए भगवान Krishna बोल रहे हैं सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज। इसलिए ये सारे ऋषि मुनि पूछ रहे हैं कि अब धर्म ने किसका आश्रय लिया है, आगे आने वाली पीढ़ियों का क्या होगा। इसलिए व्यासदेव ये कलयुग की हमारी जो अल्प आयुष्य है, छोटी आयु, ये बर्बाद ना हो, व्यर्थ ना जाए, श्रीमद् भागवतम देखे हम सीधा Krishna से जोड़ रहे हैं। सबकी योजना आप देखिए इस कलयुग में एक ही तरफ निर्देशित करती है, वो क्या है? सारे कैतव धर्मों को छोड़कर सीधा वास्तविक धर्म में आना, भगवान Krishna की शरण में आना। सो सिर्फ शास्त्रों का पालन करना अपने आप में परिपूर्ण नहीं है, इसमें से उसका उद्देश्य जानना अनिवार्य है। सो शास्त्रों का उद्देश्य कौन बता सकता है सर्वश्रेष्ठ? जिसने शास्त्र दिए हैं। सो पंद्रहवें अध्याय में भगवान Krishna क्या बोलते हैं गीता के? वेदेश सर्वैर अहमेव वेद्यो वेदांत कृत वेद विदेव चाहम। सो अर्जुन जो थे पहले अध्याय में भगवान Krishna से युद्ध न करने के अलग अलग तर्क दे रहे थे। सो अर्जुन शास्त्रों से बताते हैं भगवान Krishna को कि देखिए हम इनका वध करेंगे तो पाप लगेगा, करेक्ट है? क्यों? क्योंकि ये लोग हमारे परिजन हैं, अगर इनको थोड़े से धन संपत्ति चाहिए तो दे देना चाहिए। परिजनों का धन संपत्ति के लिए वध करना कोई उचित कार्य नहीं है। फिर अर्जुन आगे बोलते हैं भगवान Krishna से कि कुल धर्म नष्ट हो जाएगा, वर्ण संकर हो जाएगा, पिंडदान, सामाजिक कल्याण की क्रियाएं, ये सारी की सारी बंद हो जाएंगी। और फिर अर्जुन क्या बोलते हैं लास्ट में, ये सब मैंने परंपरा में सुना है, करेक्ट, ये सब मैंने परंपरा में सुना है। सो इस तरह से अर्जुन भगवान को ये सारे तर्क प्रस्तुत कर रहे हैं शास्त्रों से, अपने मन से नहीं बोल रहे। अर्जुन उसका लास्ट में निष्कर्ष देते हैं, ये मैंने परंपरा में सुना, ये मेरे दिल की भावना नहीं है कि मुझे ऐसा लगता है, नहीं। तो इस तरह से अर्जुन ने शास्त्रों से तर्क दिए, लेकिन भगवान ने तुरंत क्या उत्तर दिया दूसरे अध्याय में, कैसे शब्द उपयोग किए भगवान ने? मतलब वाह अर्जुन वाह, ऐसा बोले। बताइए, यहाँ बहुत सारे लोग आ, गीता कोर्स कंप्लीट करके बैठे हैं, सो एटलीस्ट कोई तो बता सकता है कि भगवान ने तुरंत, भगवान का पहला जो अर्जुन को वचन है श्री भगवान उवाचा, हाँ, किस तरह से शुरू हुआ। अर्जुन के इतने इतने ज्ञान ज्ञान की बातें की हैं शास्त्रों से, परंपरा में सुनकर शास्त्रों का निष्कर्ष निकाल के दिया है भगवान को, ये तो क्यों नहीं करना चाहिए। भगवान ने तुरंत बोला कुतस्त्वा कश्मलम इदम विस्मय समुपस्थितम अनार्यजुष्टम अस्वर्ग्यम अकीर्तिकरम अर्जुन। राइट। सो जैसे नारद मुनि व्यासदेव को डांट रहे हैं, करेक्ट, भगवान Krishna अर्जुन को डांट रहे हैं। सो क्या क्या बोलते हैं भगवान, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीजें क्या क्या है इस इस डांट में। कुतस्त्वा कश्मलम इदम, तुम्हारे ऊपर ये दूषण कहाँ से आया, करेक्ट। तुम आर्य हो। आर्य मतलब, आर्य का अर्थ क्या होता है, जो लोग इस मनुष्य जीवन में आध्यात्मिक उन्नति का महत्व जानते हैं। सब लोग जीवन जी रहे हैं, लेकिन अभी आप ऐसा सर्वे कीजिए बाहर जाकर, लोगों से पूछिए जीवन का लक्ष्य क्या है। सो 90% लोग तो पक्का यही बोलेंगे कि आ, खाओ पियो मौज करो, भगवान ने हाँ ये जीवन दिया तो इसको एंजॉय करना है, थोड़ा इधर उधर कल्याण कार्य कर लेंगे, लेकिन लक्ष्य कल्याण कार्य करना, आत्मा की उन्नति नहीं, लक्ष्य यह है बीच में थोड़ा मंदिर जाके माथा टेक के आ सकते हैं, लेकिन लक्ष्य कुछ और है। जैसे हमारा ट्रेन, हम ट्रेन में बैठते हैं ना, लक्ष्य क्या है, यहाँ से दिल्ली जाना, बीच में ठीक है थोड़ा सा चना खा लिया, मूंगफली खा ली, थोड़ा सा <laughs> इधर उधर कार्य कर लिया, लेकिन लक्ष्य दिल्ली जाना है। वो ट्रेन से उतरेंगे नहीं जब तक दिल्ली नहीं पहुंचेंगे। वैसे इनका लक्ष्य है इंद्रिय तृप्ति के पीछे लग जाना, वो उस ट्रेन से उतरेंगे नहीं और भगवान की सेवा में लगेंगे नहीं। इस चलते चलते चलती ट्रेन में कुछ आ जाए तो कर लेंगे, करेक्ट। सो मंदिर जाके બધું ઘણું સરસ ખીચડી છે, हाँ हाँ तो चलो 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 सब मंदिर चलो <laughs> ऐसा है। तो वहां पर बच्चों का झूला है, बैठने की अच्छी व्यवस्था है, you know थोड़ा पॉल्यूशन नहीं है, शोर शराबा नहीं है शहर का, तो चलो। तो उनके लक्ष्य में जो बैठता है वो कार्य वो करते हैं, करेक्ट। तो भगवान बोल रहे हैं आर्य वो होते हैं जो जीवन के आध्यात्मिक लक्ष्य को समझते हैं। अर्जुन तुम ये भूल गए, अनार्य हो गए, तुम्हारे ऊपर कल, कलमश कहाँ से आया, ठीक है। फिर अनार्य हो गया, अनार्य जुष्टम अस्वर्ग्यम, ये तुमको स्वर्ग को नहीं ले जाएगा, ये तुमको कहाँ ले जाएगा, नरक को ले जाएगा। हाँ क्यों? क्योंकि आप अपने कर्तव्य की उपेक्षा कर रहे हैं, आप देहात्म बुद्धि के आधार पर बात कर रहे हैं। अकीर्तिकरम, ये तुमको अकीर्ति मतलब अपयश, दुनियादारी की आलोचना, यू नो, सामाजिक निंदा, इन सब की तरफ ले जाएगा। लोग तुमको आ, क्या कहते हैं, एक कायर की तरह आ, बोलेंगे, ना समझ की तरह बोलेंगे। सो अर्जुन ने इतने सारे शास्त्रिक तर्क दिए, भगवान ने इस तरह से अर्जुन की भर्त्सना की है। क्यों? क्योंकि भगवान अर्जुन को तुरंत सर्वश्रेष्ठ धर्म सिखाना चाहते हैं। नहीं तो अहिंसा, अहिंसा भी एक धार्मिक सिद्धांत है। करेक्ट? भगवद गीता में स्वयं भगवान Krishna अहिंसा के बारे में चर्चा करते हैं। जो सात्विक गुण होते हैं, सद्गुण होते हैं, उसमें अहिंसा भी एक गुण है। तो अर्जुन वही करना चाहते थे, अहिंसा ही करना चाहते थे, लेकिन भगवान ने फिर क्यों इस तरह से निंदा की अर्जुन की, इस तरह से क्यों डांटा अर्जुन को? क्योंकि यहाँ पर उच्च धर्म है जो हिंसा का क्या कहते हैं आदेश देता है। सो वास्तव में वो हिंसा नहीं है, वो उससे बड़ी अहिंसा है। अगर अर्जुन, अगर अर्जुन इन सारे सैनिकों को, योद्धाओं को नहीं मारते तो क्या होता, थोड़े दिन और जिंदा रहते और थोड़ा जी लेते वो सारे सैनिक। तो अहिंसा से उन्होंने उनको थोड़े साल और जीने का मौका दिया होता। लेकिन भगवान के आदेश पर युद्ध करके अर्जुन ने उनकी आयु काट दी और तुरंत मोक्ष का मार्ग खोल दिया, क्योंकि वो भगवान की उपस्थिति में मरे थे। थोड़े दिन और जिंदा रहते तो नरक को जाते या तुरंत मर के मोक्ष प्राप्त करते, कौन सा श्रेष्ठ है? थोड़े दिन और रहते तो और बुढ़ापा आता, घुटने का दर्द होता, चश्मा लग जाता, खांसी होती <laughs> है कि नहीं? तो अर्जुन ने वो भी बचा लिया। रिटायर्ड लोग तो आते नहीं ना युद्ध करने, रिटायर्ड लोग घर पे हैं, तो अर्जुन ने वो भी बचा लिया और उनको तुरंत, क्योंकि भगवान की उपस्थिति में मरे, प्रभुपाद बोलते हैं सबको चौसठ करोड़ लोग थे उस युद्ध में, तुरंत सबके सब मुक्त हो गए। सो भगवान की जो दृष्टि है, भगवान की समझ है, वो बहुत विशाल है, विस्तृत है। अर्जुन की समझ है वो सिर्फ अपने प्रसन्नता, आनंद, सुख, कंफर्ट, उसके, उसमें तक सीमित है। सो ये है अंतर। सो जब भगवान धर्म का आदेश देते हैं, वो सबके परम हित के लिए, परम कल्याण के लिए देते हैं। अब इसका पालन कौन कर सकता है? जो शुद्ध श्रद्धा में स्थापित है, वही इसका पालन कर सकता है। अभी धीरे धीरे, अभी इसके लिए क्या करना है, वर्णाश्रम पद्धति से आएंगे तो अनेक जन्म लगेंगे। आज हम तमोगुण में है, अब तमोगुण के नियम पालन करते रहो, करते रहो, करते रहो, धीरे धीरे रजोगुण, रजोतमो में आएंगे। फिर इसके पालन करते रहो, करते रहो, करते रहो, तो फिर रजोगुण में आएंगे, फिर सत्वगुण में आएंगे, फिर वहां से ब्रह्म का ज्ञान होगा, ठीक है, यानी ब्राह्मण का ज्ञान होगा, उसके बाद फिर भगवत भक्ति प्राप्त होगी। इसलिए भगवान बोलते हैं, बहुनाम जन्मनाम अंते।
श्रील प्रभुपाद ने क्या किया है, चैतन्य महाप्रभु ने क्या किया है, तुरंत इनको माला पकड़ा दो। इसी जन्म में कितने गुण हमारे पार हो जाएंगे, इसी जीवन में हम Krishna लोक जाने के लिए योग्य बन जाएंगे। ये सारा अनेक जन्मों का जो स्टेप बाय स्टेप प्रोग्रेस है, है ना, एक चरण से दूसरे चरण पे जाने के जो आ, क्या कहते हैं क्रमशः उन्नति की विधि या मार्ग है, इसको सीधा शॉर्ट सर्किट करके काट पीट के इसी जीवन में परम लक्ष्य पे बिठा दिया है। भगवान Krishna भगवत गीता में बार बार बोलते हैं, आप इसी जीवन में मेरे पास आ सकते हो अगर सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रजा करोगे। त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्म नैति मामेति सो अर्जुना। करेक्ट। त्यक्त्वा देहम मतलब शरीर त्यागने के बाद दूसरा जन्म नहीं होगा, सीधा माम एति सो अर्जुना, मेरे पास आओगे। इतना बड़ा बोनस दिया है। सो ये धर्म, सो अभी वास्तव में इस वर्तमान स्थिति में धर्म मतलब सीधा भगवान के आदेश का अनुसरण करना, और वही भगवान अपना आदेश समझाने के लिए चैतन्य महाप्रभु के रूप में अवतरित हुए। जो उनको उपदेश देना था वो तो उन्होंने गीता में ऑलरेडी दे दिया है, करेक्ट। भागवतम में व्यासदेव ने सबको संकलित करके रख दिया है, लेकिन इसे अपने जीवन में अनुसरण कैसे करना है, अपनाना कैसे है, वो पहले थियरी आदेश दिया कि ये सब सुन लो, ऐसा ऐसा करो। सो कलयुग में इतनी भी योग्यता नहीं है, क्योंकि कोई भी शुद्ध श्रद्धा वाला व्यक्ति नहीं है, करेक्ट, कोई भी शुद्ध श्रद्धा वाला व्यक्ति नहीं है। सो अगर इनको पूर्ण रूप से Krishna की शरण में लाना है तो इनको तुरंत शुद्ध श्रद्धा देनी पड़ेगी। उसके लिए इनके मन का कलमश मिटाना पड़ेगा। उसके लिए जो सबसे आ, शक्तिशाली अस्त्र है भगवान का वो है हरिनाम। सो सीधा आके उन्होंने हरिनाम पकड़ाया और सिखाया संकीर्तन कैसे करना है, जप कैसे करना है। इस तरह से हम तुरंत तीव्र गति से, जैसे प्रभुपाद बोलते हैं, आप एक एक सीढ़ी चढ़ के ऊपर जाइए या लिफ्ट में बैठ जाइए, लिफ्ट अपने आप ऊपर ले जाती है। सीढ़ी में आपको चढ़ने का प्रयास करना पड़ता है, है ना, लेकिन लिफ्ट में आपको सिर्फ बैठने का प्रयास करना पड़ता है। खड़े रहिए, बैठिए, जो भी कीजिए, बटन दबा दीजिए, बाकी काम लिफ्ट करेगी और तुरंत लेके जाएगी। सो ये हरिनाम ऐसा है, हम पकड़ के रखेंगे हरिनाम को, हरिनाम हमको खींच के ले जाएगा, हमको प्रयत्न करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। सो इस तरह से चैतन्य महाप्रभु का मिशन है कि सबको शुद्ध श्रद्धा में बिठाया जाए ताकि वास्तविक धर्म समझ में आ जाए। बाकी लोग धर्म के नाम पे जो भी खुश हो रहे हैं कि हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, वो जो अपनी खुशी में रहेंगे। ये सब सौभाग्यशाली जीव तुरंत भव बंधन को पार करके Krishna लोक पहुंच जाएंगे। फिर हम वहां से देखेंगे, देखो अभी भी ये लोग इसी में लगे हैं, इजंट it? हम सीधा पहुंच जाएंगे। ये है वो वरदान। सो श्रीमद् भागवतम भगवत गीता, प्रभुपाद बोलते हैं ये दो शास्त्र हैं जो इस कलयुग में हमें सीधा यहाँ से Krishna लोक ले जाने के लिए दिए हैं भगवान ने। Right, so will stop here. ग्रंथ श्रीमद् भागवतम की जय, श्रील प्रभुपाद की जय।